तो देखिए, पुल गिरने का लगातार सिलसिला एक और ये जारी है, तो वहीं अब तमाम एक्शन लिया जा रहा है और Nitish Kumar की ओर से एक्शन लेने की बात कही गई है। पुल को फिर से निर्माण किया जाए, इसको लेकर के रिकंस्ट्रक्ट किया जाए, ये सब बातें सामने आ रही है। हालांकि अब ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता उत्कर्ष हमारे साथ जुड़ गए। उत्कर्ष, देखिए अब कह सकते हैं क्या सरकार के ऊपर यह आरोप नहीं लगेगा कि देर से वो जाग रही है, लगातार एक के बाद एक पुल गिरने की घटनाएं सामने आ रही हैं और अब जाकर के कहा जा रहा है कि सीएम एक्शन में आए हैं और अब उनको रिकंस्ट्रक्ट किया जाएगा पुल को।
और बिल्कुल अंकुर, देखिए जो कई तस्वीरें बिहार के अलग अलग कोने से नजर आई, कई ऐसे जिले थे जहां पर कई पुल जो है टूट गई, लेकिन सारण एक ऐसा जिला जहां पर तीन पुल जो है वो धराशायी हो गई। एक पुल के सामने इस वक्त हम खड़े हैं, अब देख सकते हैं तस्वीरें किस तरीके से जो पुल है डिमोलिश हुआ है, कोलैप्स हुआ है। कह सकते हैं कि सरकार, ये ग्रामीण कार्य विभाग की तरफ से बनाया गया पुल था, करोड़ों की लागत से आमतौर पर ऐसे पुल बनते हैं, लेकिन अगर ये पुल गिरता है तो जिम्मेदारियां जो है वो सरकार की भी उतनी ही होती है। लेकिन देखिए जब से पुल गिरा है उसके बाद अब एक्शन में सीएम नीतीश आए हुए हैं। कल भी एक समीक्षा बैठक हुई है। समीक्षा बैठक में दो अलग अलग कह सकते हैं कि विभाग के जो अधिकारी थे वो मौजूद थे, या तो एक कह सकते हैं कि ग्रामीण कार्य विभाग था, दूसरा पथ निर्माण विभाग था। इन दोनों कह सकते हैं विभाग के जो अधिकारी थे वो मौजूद थे। लेकिन ये देख सकते हैं कि पुल कैसे गिरा है, ये अप्रोच के पास से पुल नहीं गिरा है बल्कि बीच का पिलर जो है वो गिरा है। दूसरी तरफ दूसरी वैकल्पिक व्यवस्था जरूर है, यहाँ पर किसी के हताहत की खबर नहीं आई, लेकिन कह सकते हैं कि अगर इस तरीके से पुल पुलिया गिरता है तो परेशानी होती है। दूसरी तरफ कई अधिकारी भी जल संसाधन विभाग के आए हुए हैं जो तमाम चीजों को कह सकते हैं कि देखरेख कर रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि कहां पर परेशानी आई थी, क्योंकि अगर दिखाएं तो ये शहरी क्षेत्र का एक पुल बताया जा रहा है और इस पुल के गिरने से काफी परेशानी इसलिए भी है क्योंकि दूसरे तरफ का जो कनेक्शन है वो टूट जाता है। लेकिन अगर इसके पास अगर वैकल्पिक व्यवस्था नहीं होती अंकुर, दूसरा पुल नहीं होता तो सबसे ज्यादा परेशानी जो है लोगों को होती। देखिए किस तरीके से जो बहाव है वो नजर आ रहा है बिहार में।
बिल्कुल उत्कर्ष, देखिए वैकल्पिक पुल जरूर है, लेकिन हम ये समझना चाहेंगे कि जो पुल पे आप जो तस्वीर आप दिखा रहे हैं, आखिर ये जो ध्वस्त हुआ है इसका कारण क्या रहा? इसके साथ ही जो वैकल्पिक पुल हमें नजर आ रहा है उस पर भी निकलने के लिए, अब आवाजाही करने के लिए लोगों में कहीं ना कहीं एक डर का माहौल होगा।
अब बिल्कुल देखिए पुल का पुल के टूटने से ऐसा डर हो गया कि कई जगहों पर पुल के बाहर ही बैरिकेटिंग कर दिया गया है ग्रामीण लोगों के द्वारा कि इस पुल पर नहीं जाया जाए। देखिए कुछ तस्वीर दिखाएंगे किस तरीके से बीच से कटा हुआ पुल आपको नजर आएगा। पहली ये अप्रोचिंग रोड के बाद जब पुल शुरू होता है उसके बीच का ये पार्ट जो कह सकते हैं वो टूटा है, जो लिंक करता था पुल को। देखिए दोनों तरफ के अप्रोच जो है वो अभी भी ठीक है, लेकिन जो मध्यम पुल का इलाका जो था वो टूटा हुआ है। आप देख सकते हैं चारों तरफ से क्रैक आए हुए हैं और उसके बाद कल से ही सीएम के दिशा निर्देश के बाद एक्शन में अलग अलग विभाग की टीम जो है वो पहुंची हुई है, तमाम जगहों को देख रही है और कह सकते हैं कि एक परेशानी का सबक जरूर है बिहार में, क्योंकि लगातार पुल गिरने का सिलसिला जो है वो देखने को मिल रहा है। अररिया के बाद सिवान की बात हो, सारण की बात हो, मोतिहारी की बात हो, कई जगहों पर नजर आई है। लेकिन डर जरूर नजर आ रहा है, क्योंकि अगर ऐसे पुल गिरते गिरने शुरू हुए और ऐसी चीज़ें लगातार होती रही तो कहीं ना कहीं परेशानी ज़रूर होगी। लोग जो है वो पुल का सहारा लेना छोड़ देंगे, क्योंकि आमतौर पर पुल इसलिए ही बनाया जाता है कि दो जगहों को कनेक्ट किया जा सके, कनेक्टिविटी ठीक हो। लेकिन अगर इस तरीके से पुल गिरता है तो परेशानी ज़रूर होती है और परेशानी इस बार राज्य सरकार की भी बढ़ती नजर आ रही है।
बिल्कुल, वहीं उत्कर्ष देखिए लगातार आप ग्राउंड पर भी मौजूद हैं और पुल भी हमने देखा जिस तरीके से देखिए धराशायी उसकी तस्वीरें भी आपने दिखाई।
अंकुर,
अधिकारी जो लोग वहां पर पहुंचे हैं उनसे अगर बात हुई हो तो उन्होंने क्या कुछ बताया, क्या निर्देश दिए गए? साथ ही जो लोग हम देख रहे हैं सामने की तरफ खड़े हुए हैं उनके अंदर किस तरीके का डर है और क्या कुछ वो अब इसको लेकर के कहना चाह रहे हैं या फिर क्या कुछ वो अपनी बात को रख पा रहे हैं?
अब बिल्कुल देखिए, जो लोग हैं उनसे भी बात करेंगे, क्योंकि ये वो लोग हैं जो आमतौर पर दिनचर्या इनका इसी पुल से गुजरता था। लोग जो है वो आते थे, इस, इस वैकल्पिक रास्ता को छोड़ के इस रास्ते को इस्तेमाल करते थे। कब टूटा है ये?
बस दो दिन हुआ है टूटना।
दो दिन पहले टूटा है पुल। आ, कि, आ, कैसे टूटा था? कुछ तस्वीरें आप लोगों ने देखी थी?
वो देखी थी हाँ।
है, है।
पहले पाया।
पहले पाया गिर गया।
हाँ पहले पाया गिर गया उसको बाद ये पाँच दस मिनट के बाद ये गिर गया।
अच्छा, कोई कह रहा था कि जो कटाव है उसकी वजह से टूटा, क्या कारण रहा कुछ पता है?
कारण तो हम लोग नहीं देखे।
पानी की वजह से हुआ,
धार जो मारा है पानी की वजह से हुआ है, धार की वजह से मारा।
रखरखाव किया जाता था पुल का पहले भी,
अभी तो बोरा वोरा डाला था लेकिन वो सब लेकर दह गया वो।
सब दह गया। उसके बाद क्या अधिकारी लोग आए यहाँ?
उत्कर्ष उत्कर्ष पूछेगा इनसे कि आवाजाही क्या वो इस पुल से करते थे और अब किस प्रकार की दिक्कतें इनको सामने आनी
वो तो एक बार आया था, गिरने से पहले आया था, गिरा उसके बाद
गिरने से पहले आए थे देख।
आए थे दो, हम देखे थे गाड़ी से, जल बाजार तो लिखा हुआ था उस पर।
हालांकि ये जो मेन रोड था इससे आवाजाही सबसे ज्यादा होती थी, तो परेशानी हो रही है।
बहुत ज़्यादा परेशानी है सर, बहुत गांव जुड़ा हुआ है इससे, पूरा मार्केट लोग इसी से करता है। और
अच्छा, ये दो गांव को जोड़ने वाला पुल यही था मेन।
बस बस यही मेन है सर।
तो एक दूसरा पुल भी नजर आ रहा है जो वैकल्पिक तौर पे,
बहुत ही लोग माने ये प्राइवेट बना हुआ है, बहुत पहले सौ साल पहले लोग चंदा वसूल, हाँ चंदा वसूल उसको बनवाए हैं वो लोग।
अच्छा वो सौ साल पुराना पुल। अच्छा, तो अभी फिल, फिलहाल उसी से काम हो रहा है और इससे काफी परेशानी है।
काफ़ी परेशानी है सर।
तो देखिए अंकुर, जो ग्रामीणों का भी ये साफ कहना है कि यही मेन पुल था, दूसरा जरूर वैकल्पिक व्यवस्था, लेकिन वो बहुत पहले बना हुआ, सौ साल पुराना पुल है, तो डर उससे भी है लोगों का कि अगर उससे गुजरेंगे तो कैसे गुजरेंगे।
हम्म
जो भारी वाहन है उससे नहीं जा सकता है, छोटी छोटी गाड़ियां जो है वो जाती हैं, तो वैकल्पिक व्यवस्था जरूर है, लेकिन इसके टूटने से कह सकते हैं कि परेशानी सबसे ज्यादा बढ़ी है।
बिल्कुल, देखिए परेशानियां बढ़ गई और तमाम ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं।
अंकुर।
फिलहाल बहुत शुक्रिया उत्कर्ष आपका हमारे साथ जुड़ने के और इस तमाम जानकारी को साझा करने के लिए। देखिए लगातार एक के बाद एक पुल आ, कह सकते हैं गिरने की घटनाएं सामने आ रही हैं और इसलिए कहा जा रहा है कि पुल एकाएक जल समाधि लेते हुए प्रतीत हो रहे हैं। अचानक पुल हादसे के शिकार हो रहे हैं और एक के बाद एक अलग अलग तस्वीरें सामने आ रही हैं। कई पुल ऐसे हैं जो पिछले कुछ दिनों में पूरी तरीके से धराशायी हो गए हैं। कई तो ऐसे पुल भी थे जो निर्माणाधीन बताए जा रहे थे और वो भी हादसे का शिकार हो गए। हालांकि कई जगह कहा जा रहा है कि जल स्तर अचानक से बढ़ जाना, मानसून का आ जाना, इस कारण से ये घटनाएं हो रही हैं।